आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं विज़न का अपना तीसरा टेस्ट। दो कंप्लीट कर लिया हमने, अब तीसरा लगा रहे हैं जो मेनली ज्योग्राफी है, ठीक है, ज्योग्राफी से रिलेटेड है। पहले दो पॉलिटी से रिलेटेड थे, तो इनसे पहले स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी कि आप एक काम करिए कि कॉपी में अपने हंड्रेड तक नंबर्स लिख लीजिए और आपको जो भी आंसर लग रहा है ए बी सी डी उसको लिख लीजिए। जब मैं आंसर बताती हूँ तो फिर आप उसको मार्क कर लीजिए सही है या गलत है, और लास्ट में अपने एक बार चेक करिए आपके कितने सही हैं या कितने गलत हैं, ठीक है। इसके साथ आपका भी टेस्ट लगता जाएगा। एक्सप्लेन करने का बेनिफिट ये है कि खुद से पढ़ते हैं ना तो कई बार क्या होता है कि हम इतना ध्यान से नहीं पढ़ते हैं वर्ड्स को, और फिर वही हाल हो जाता है जैसे हम पढ़ाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको ये बेनिफिट होगा कि कोई एक्सप्लेन कर रहा है कि क्या गलत है और कहाँ गलत है, ठीक है। जो पॉलिटी के टेस्ट करके आपको समझ में आया होगा। तो हम ये वाला टेस्ट स्टार्ट करते हैं, और आपको डिसअपॉइंट नहीं होना है कि आपके सही हो रहा है गलत हो रहा है, आपको देखना है कि आपको कहाँ पे वर्क करने की ज़रूरत है। तो देखते हैं हम क्वेश्चन वन। इस मृदा का विकास दक्कन के पठार के दक्षिण तथा पूर्वी भाग में कम वर्षा वाले उन क्षेत्रों में हुआ है जहाँ रवेदार अग्नेय चट्टान पाई जाती है। यह मृदा समानता उपजाऊ होती है, जबकि शुष्क ऊपरी क्षेत्रों में मोटे कणों वाली संरचना के कारण इसकी उर्वरता कम होती है। इसमें समानता ह्यूमस, फास्फोरस और नाइट्रोजन की कमी होती है। उपयुक्त परिच्छेद निम्नलिखित में से कौन सी मृदा को संदर्भित करता है? तो ये किस मृदा के बारे में बता रहा है? ए काली मृदा, बी लेटराइट मृदा, सी लाल और पीली मृदा, डी जलोढ़ मृदा। तो देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर सही हमारा सी है। देखिए लाल मृदा का विकास दक्कन के पठार के दक्षिण और पूर्वी भाग में कम वर्षा वाले उन क्षेत्रों में हुआ है जहाँ रवेदार अग्नेय चट्टान पाई जाती है। तो देखिए जो रेड सॉइल है, लाल मृदा है, वो क्या है, जो दक्कन का पठार है उसके दक्षिण और पूर्वी भाग में जहाँ पे बारिश कम होती है उन क्षेत्रों में इसका विकास हुआ है, जहाँ पर क्या है रवेदार अग्नेय चट्टान होती है। पश्चिमी घाट के गिरिपथ क्षेत्र में एक लंबी पट्टी में लाल दुमटी मृदा पाई जाती है। तो पश्चिमी घाट के गिरिपथ क्षेत्र में पाई जाती है। पीली और लाल मृदाएं छत्तीसगढ़, ओडिशा के कुछ भागों और मध्य गंगा के मैदान के दक्षिणी भागों में पाई जाती है, ठीक है। रवेदार और कायांतरित चट्टानों में लोहे के व्यापक विसरण के कारण मृदा का रंग लाल होता है। तो लाल क्यों होती है? जो लोहे का जो विसरण होता है उसके कारण, ठीक है। जलयोजित होने के कारण यह पीली दिखाई देती है, ठीक है। महीन कणों वाली लाल और पीली मृदाएं समानता उर्वर होती हैं। जो इसमें महीन कण होते हैं लाल और पीली मृदा में वो उर्वर होती है, जबकि शुष्क उच्च भूमियों की मृदाएं मोटे कणों के कारण अनुर्वर होती है। जहाँ मिट्टी में मोटे कण होंगे वो अनुर्वर होगी, ठीक है, वहाँ पे कुछ नहीं लगेगा। इसमें समानता ह्यूमस, फास्फोरस और नाइट्रोजन की कमी होती है। ज़्यादातर मृदा में इनकी कमी होती है, मैंने चैप्टर पढ़ाया हुआ है, तो वी सी सही था। तो हमारा फर्स्ट का सी सही है। अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में सुर्खियों में रही खेलो इंडिया योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस योजना के अंतर्गत देश के प्रत्येक जिले में Khelo India state centre of excellence स्थापित किया जाना है। दूसरा, यह युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। इनमें से कौन सा सही है? एक, दो, एक, दो, दो दोनों, या ना तो एक ना तो दो। बताइए आंसर। तो दो का हमारा सी सही है, यानी एक दो दोनों ही कथन सही थे। हालिया संदर्भ में 29 राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों के 375 जिलों में 478 खेलो इंडिया केंद्र, ठीक है, खेलो इंडिया सेंटर को स्वीकृति प्रदान की गई। खेलो इंडिया कार्यक्रम का उद्देश्य जमीनी स्तर पर खेल संस्कृति को पुनर्जीवित करना है। इसका मतलब ये है कि मतलब खेल संस्कृति है उसको आगे बढ़ाना है। इसके लिए देश में खेले जाने वाले सभी खेलों के लिए एक मजबूत संरचना का निर्माण किया जाए ताकि भारत खेलों में एक अग्रणी राष्ट्र के रूप में स्थापित हो सके, खेलों में भी भारत आगे आ सके। यह युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय की केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, ठीक है। क्षेत्र, देखिए यू खेल मंत्रालय आप खेल से रिलेटेड है तो आपको वैसे ही याद रहेगा, है ना। केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, ठीक है। इसका उद्देश्य देश की सभी जिलों में एक हज़ार के आई सीज की स्थापना करना है, आ, खेलो इंडिया केंद्र की स्थापना करना है हज़ार। एक उच्च स्तरीय समिति द्वारा विभिन्न स्तरों पर प्राथमिकता वाले खेलों में प्रतिभावान खिलाड़ियों की पहचान की जाएगी और उन्हें आठ वर्षों तक पाँच लाख रुपए प्रतिवर्ष की आर्थिक सहायता दी जाएगी, ठीक है। तो उन्हें आठ वर्षों तक याद रखिए पाँच लाख रुपए की प्रतिवर्ष की आर्थिक सहायता दी जाएगी। यहाँ पे कुछ ट्रेडिशनल गेम्स के बारे में बताया हुआ है, तो आप देख सकते हैं कौन-कौन से हैं। तो देखिए following major indigenous traditional game have been identify. तो जो ट्रेडिशनल गेम आइडेंटिफाई किया है, जैसे मलखम का एमपी का, तो एम एम से याद कर लीजिए। It is a combination of yoga, gymnastics and martial art, इनका ये कॉम्बिनेशन है। Many types of mallakhamb as pole, rope, hanging, niradhar without support, on cane, on floating platform, mallakhamb with weapons etcetera, ठीक है। कलारी पयट्टू कहाँ है? केरल का, ये भी के के से याद कर लीजिए। It is a form of martial art, ये मार्शल आर्ट की फॉर्म है। Has different technique like Meipayattu physical body exercise, Vadipayattu flight using stick, Valpayattu fight using sword etcetera इसमें होता है, ठीक है। गटका कहाँ का है? पंजाब, ठीक है। ऐसे लस्सी गटकी, तो गटका पंजाब का, ठीक है। ट्रेडिशन ऐसे याद कर लीजिए। Traditional traditional martial art form that is historically associate with the Sikh gurus, ठीक है। ये भी मार्शल आर्ट फॉर्म है। Stick fighting between two and more practitioner with wooden stick called soti intended to stimulate sword, ठीक है। टू स्टिक फाइट होती है इसमें। जो थांगटा है वो मणिपुर का है। Traditional martial art also called Huyen Lalong, ठीक है। मेथड ऑफ सेल्फ गार्डिंग, ठीक है। ये भी मार्शल आर्ट है, थांगटा मणिपुर की है, ठीक है। और yogasana describe as a seated posture in yoga, typical used for meditation such as a basic cross leg position जो होती है। एग्जाम्पल पद्मासना लोटस पोज होता है, सिद्धासना परफेक्ट और accomplished pose, Vajrasana thunderbolt pose pose etcetera. Silambam है वो uh, तमिलनाडु का है। Weapon based Indian martial art है ये, but also traditionally practice by the Tamil community of Sri Lanka and Malaysia, ये भी करते हैं, ठीक है।
ये मृदा का, ठीक है, तो इसका सी सही था, तो टू के दोनों ही सही थे। इस योजना के अंतर्गत देश के प्रत्येक जिले में Khelo India centre of excellence स्थापित किया जाना और युवा मामला और खेल मंत्रालय के केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। देखिए अगर केंद्रीय क्षेत्र की योजना मतलब हंड्रेड परसेंट वो आ, केंद्र देती है फंड, और आ, जो एक्स्ट्रा भी मैंने आपको बताया इसमें कौन कौन से हैं वो आप याद कर लीजिए तो बेटर रहेगा एग्जाम के लिए। हमें देखिए यहाँ पे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मिल जाती है। तीन, भारत की काली मृदा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह मृदा उत्तरी मैदानों और नदी घाटियों में विस्तृत है। दूसरा, यह मृदा गीली होने पर फूल जाती है तथा चिपचिपी हो जाती है और सूखने पर सिकुड़ जाती है। उपयुक्त में से कौन सा आ, सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। थर्ड का हमारा बी सही है, दूसरा सही है, पहला सही नहीं है। देखिए आमतौर पर काली मृदाएं मृण, गहरी और अपारगम होती हैं। गहरी होती है और अपारगम होती है, मतलब पानी नहीं जा पाता। ठीक है, ये मृदाएं गीली होने पर फूल जाती है और चिपचिपी हो जाती है और सूखने पर सिकुड़ जाती हैं। गीली होंगी तो फूल जाएंगी और सूखने पर सिकुड़ जाएंगी। इस प्रकार शुष्क ऋतु में इन मृदाओं में चौड़ी दरारें पड़ जाती हैं। मतलब गर्मी जैसे शुष्क ऋतु है, सूखा मौसम है, तो इनमें चौड़ी दरारें पड़ जाएंगी। एक समय ऐसा प्रतीत होता है कि इनमें स्व जुताई हो गई हो। नमी के धीरे अवशोषण और नमी के क्षय की इस विशेषता के कारण काली मृदा में एक लंबी अवधि तक नमी बनी रहती है। तो लंबे टाइम तक इसमें नमी रहती है, जिसका कारण फसल विशेष रूप से वर्षाधान फसलों को शुष्क ऋतु में भी नमी मिलती रहती है और वह फलती फूलती रहती है। तो दूसरा कथन सही था। देखिए काली मृदाएं बल्कि नहीं बल्कि जलोढ़ मृदाएं जो है वो उत्तरी मैदान और नदी घाटियों में विस्तृत भागों में पाई जाती हैं। ठीक है, जो जलोढ़ मृदा है वो जल से याद रखिए कहाँ पे ज़्यादा है, उत्तर में, नॉर्थ में नदियाँ ज़्यादा है, तो जलोढ़ मृदा उत्तरी मैदान और नदी घाटियों में पाई जाती है। ये मृदाएं देश के कुल क्षेत्रफल के लगभग चालीस प्रतिशत भाग में पाई जाती हैं। ठीक है, मृदा वाला चैप्टर मैं पढ़ा चुकी हूँ, अगर देखना हो आपको। काली मृदाएं दक्कन के पठार में अधिकतम भागों में पाई जाती हैं। जो काली मृदा होती है वो दक्कन में पाई जाती है, मतलब साउथ के साइड में। ठीक है, महाराष्ट्र वही वाला जो सारा रीजन है दक्कन का उधर पे, जिसमें महाराष्ट्र के कुछ भाग, मध्य प्रदेश, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु के कुछ भाग आते हैं। ठीक है, उत्तर में नहीं होती है काली मृदा। रासायनिक दृष्टि से काली मृदाओं में चूने, लौह, मैग्नीशिया और एल्यूमिनियम के तत्व काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। इनमें ये सब होता है। इसमें पोटाश की मात्रा भी पाई जाती है, लेकिन इसमें फास्फोरस, नाइट्रोजन और जैव पदार्थों की कमी होती है। तो फास्फोरस, नाइट्रोजन और जैव पदार्थ इसमें कम होते हैं, पोटाश होता है। मृदा का रंग गहरे काले और स्लेटी रंग के बीच की विभिन्न आभाओं का होता है। तो तीसरे का हमारा बी सही था। फोर देखते हैं क्वेश्चन। चीन तुल जलवायु क्षेत्र में निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। एक, तटवर्ती व्यापारिक पवनों का वर्ष भर प्रभाव। दूसरा, वर्षा का एक समान वार्षिक वितरण। कौन से सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। देखिए फोर्थ का सी सही है, दोनों ही सही थे। उष्ण समशीतोष्ण पूर्वी सीमांत जलवायु। चीन तुल जलवायु प्रदेश की विशेषताएं क्या है? देखिए उष्ण समती समशीतोष्ण क्षेत्र जो होता है वो पूर्व पूर्व की साइड से, ईस्ट साइड से पूर्वी सीमांत जलवायु होती है। ठीक है, समझाने के लिए थोड़ा डिटेल में बोल रही थी। बिना किसी मानसूनी परिवर्तन के पूरे वर्ष तटवर्ती व्यापारिक पवनों से प्रभावित रहती है। तो यहाँ क्या होता है, यहाँ पे पूरे वर्ष जो है तटवर्ती व्यापारिक पवनों का प्रभाव रहता है। पूरे वर्ष वर्षा का एक समान वितरण होता है। दोनों ही कथन सही है। मध्य चीन के भीतरी भागों को छोड़कर जहाँ एक अलग शुष्क मौसम होता है, अन्य भागों में प्रतिमा वर्षा होती है। तो देखिए चाइना बहुत बड़ा है, बीच में वर्षा क्या है, किनारों पे ज़्यादा होती है और जो मध्य भाग भूमि का होता है वहाँ शुष्क मौसम रह, रहता है। वर्षा या तो संवहनीय कन्वेंशनल प्रकार से या ग्रीष्म ऋतु में पर्वतीय ओरोग्राफिक प्रकार से शीत ऋतु में अवदावों डिप्रेशंस के कारण होने वाली वर्षा के रूप में होती है। ठीक है, तो इस इस कारण से यहाँ पे वर्षा होती है। इसे कभी कभी खाड़ी या नटाल प्रकार की जलवायु के रूप में जाना जाता है। इसे नटाल टाइप की जलवायु भी बोलते हैं। इस प्रकार की जलवायु महाद्वीपों के पूर्वी भाग भाग सीमाओं, पूर्वी सीमाओं मार्जिन्स पर उष्ण समशीतोष्ण अक्षांशों में उष्ण कटिबंध के ठीक बाहर पाई जाती है। जो उष्ण कटिबंध है उसके ठीक बाहर पाई जाती है, जैसा कि निम्नलिखित चित्रों में स्पष्ट रूप से दर्शाया गया। अगर आपको बेसिक्स देखने हैं तो जो मैं ज्योग्राफी के मैं पढ़ाया हुआ है एन सी आर टी भी, तो आप उसको देखिए तो आपको बेसिक समझ में आएगा उष्ण समशीतोष्ण वगैरह क्या है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कहाँ कहाँ ऐसा जलवायु है। Warm temperate eastern margin region आप देख सकते हैं, एक चाइना में आपको दिख रहा होगा, एक सेकेंड, एक आपको ये वाला क्षेत्र दिख रहा है नानकिन, ठीक है, यहाँ पर एक आपको यहाँ पर दिख रहा है ऐसा सेम क्षेत्र, एक यहाँ पे दिख रहा है। आ, तो फोर्थ का हमारा सी सही था। फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, तापमान व्युत्क्रमण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ये सही है? एक, सर्दियों की सुबह तापमान के व्युत्क्रमण कारण घना कोहरा होता है। दूसरा, ये मैदानी इलाकों में एक विशेषता है और यह पर्वतीय इलाकों में नहीं दिखाई देती। तो इनमें से कौन सा सही है? एक या दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो फिफ्थ का देखिए हमारा ए सही है, मतलब पहला कथन सही है, दूसरा नहीं था। समानता तापमान ऊंचाई के साथ घट जाता है, जैसे जिसे सामान्य ह्रास दर कहते हैं, लैप्स रेट कहते हैं। देखिए आप जब ऊंचाई पे ऊपर जाएंगे तो टेम्परेचर जो होता है वो कम होता जाता है, लेकिन कई बार स्थिति बदल जाती है और समानता ह्रास दर उलट जाती है। कई बार क्या होता है, तापमान कम होने की जगह बढ़ता है, तो जो समान ह्रास दर होती है वो उलट जाती है। इसे ताप का व्युत्क्रमण, इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर कहते हैं। जब ऊपर जाने पे टेम्परेचर कम होने के बजाय बढ़ने लगे। प्राय व्युत्क्रमण बहुत थोड़े समय के लिए होता है और ये काफ़ी सामान्य घटना है, थोड़े समय के लिए हो जाता है ऐसा। सर्दियों की मेघविहीन लंबी रात और शांत वायु व्युत्क्रमण के लिए आदर्श दशाएं। अगर ठंड है और मतलब बादल नहीं है, ठीक है, लंबी रात है और शांत वायु व्युत्क्रमण के लिए आदर्श दशाएं हैं। दिन में प्राप्त ऊष्मा रात के समय विकिरित कर दी जाती है, तो जो दिन में सूरज से गर्मी मिलती है वो रात के समय के वापस चली आती है और सुबह तक भूपृष्ठ अपने ऊपर की हवा से अधिक ठंडी हो जाती है, तो जो नीचे की हवा है वो ज़्यादा ठंडी हो जाती है। ध्रुवीय क्षेत्रों में वर्ष भर तापमान व्युत्क्रमण होना सामान्य होता है।
तो ध्रुवीय क्षेत्रों में ऐसा होना समान है। कथन एक सही है, भूपृष्ठीय व्युत्क्रमण वायुमंडल के निचले स्तर में स्थिरता को बढ़ावा देता है। धुआँ और धूलकण व्युत्क्रमण स्तर से नीचे एकत्र होकर चारों ओर फैल जाते हैं, जिससे वायुमंडल का निचला स्तर भर जाता है। इससे सर्दियों की सुबह के समय घने कोहरे की समान रचना होती है। अब इस कारण देखिए पॉल्यूशन भी दिल्ली में आप देखेंगे सर्दी के समय ज़्यादा होता है, क्योंकि उल्टा होता है ना, हवा का अच्छे से वेंटिलेशन नहीं हो पाता है, तो क्या होता है जो धूल के कण ये सब होते हैं वो नीचे ज़्यादा बैठे रहते हैं, इसीलिए ऐसा होता है। तो धुआँ और धूलकण व्युत्क्रमण स्तर से नीचे एकत्र होकर चारों फैल जाते हैं, जिससे वायुमंडल का जो निचला स्तर होता है वो भर जाता है। इसलिए क्या होता है, सर्दियों में सुबह के समय घने कोहरे की समान घटना की रचना सामान्य घटना है। यह व्युत्क्रमण कुछ ही घंटों तक रहती है। सूर्य के ऊपर चढ़ने और पृथ्वी के गर्म होने के साथ ये समाप्त हो जाती है। ठीक है, कथन दो सही नहीं है। देखिए पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में वायु अपवाह के कारण व्युत्क्रमण की उत्पत्ति होती है। पहाड़ी क्षेत्रों में ऐसा होता है। पहाड़ियों और पर्वतों पर रात में ठंडी हुई हवा गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव से भारी और घनी होने के कारण लगभग जल की तरह कार्य करती है तथा ढाल के साथ ऊपर से नीचे उतरती है। तो पहाड़ों पर्वत में जो ठंडी हवा होती है, ठीक है, वो क्या है, नीचे उतरती है बता रहे हैं। और घाटी की तली में गर्म हवा के नीचे और घाटी की तली में गर्म हवा के नीचे एकत्र हो जाती है, ऊपर गर्म हवा रहती है। इससे वायु एयर ड्रेनेज कहते हैं, पाले के पौधे की रक्षा करती है। तो फाइव का हमारा ए सही है कि सर्दियों की सुबह तापमान के व्युत्क्रमण के कारण घना कोहरा आता है। दूसरा सही नहीं है, मैदानी इलाकों की विशेषता नहीं है, ठीक है, मतलब पर्वतीय इलाकों में नहीं दिखाई देता, ऐसा नहीं होता, वहाँ होता है, तो इसलिए दूसरा सही नहीं था। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत में विश्व के स्थलीय क्षेत्रफल का बीस प्रतिशत से अधिक भाग है। दूसरा, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। दूसरा, भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार लगभग सात डिग्री है। कौन से सही है? एक और दो, तीन, दो या एक, दो, तीन। देखिए सिक्स्थ का सी सही है। Two three point two eight पहले मैंने आपको शायद बोला था ये ऊपर के क्वेश्चन में पाले से पौधे की रक्षा करती है, ठीक है, तो शायद मैंने बोला था पाले के मतलब कुछ गलत बोला था, तो उसको करेक्ट कर देती हूँ कि जो ये टेम्परेचर उल्टा हो जाता है ऊपर जाने पे, गर्म होता है ठंडी की जगह, तो इससे क्या होता है जो पाला होता है उससे पौधे की रक्षा होती है। अब सिक्स का सी सही है। देखिए three point two eight million वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल के साथ भारत विश्व के स्थलीय क्षेत्रफल का टू पॉइंट फोर परसेंट भूभाग आच्छादित करता है, ठीक है। तो भारत का जो क्षेत्रफल है वो विश्व का टू पॉइंट फोर परसेंट है। यह विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। तो कथन एक सही नहीं है, दूसरा सही है कि सातवां सबसे बड़ा देश है। भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार लगभग तीस डिग्री है, ठीक है। इसका मुख्य भाग एट डिग्री फोर मिनट उत्तर से thirty seven degree seventeen minute उत्तरी अक्षांश तथा sixty eight degree seven minute पूर्व से ninety seven degree twenty four minute पूर्वी देशांतर तक विस्तृत है। तो तीसरा सही नहीं है, तीस डिग्री का इसका विस्तार है।
तो सिक्स का सी सही है, केवल दूसरा सही था। अब देखते हैं क्वेश्चन सेवन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ऊर्जा के संवहनीय स्थानांतरण की प्रक्रिया मुख्यतः क्षोभमंडल तक ही सीमित रहती है। दूसरा, मध्य अक्षांशों में दैनिक मौसम में दैनिक परिवर्तन केवल अभिवहन के कारण होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा इसे सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो सेवन का हमारा सी सही है, एक और दो दोनों सही है। देखिए, प्रवेशी सौर विकिरण से गर्म होने के बाद पृथ्वी सतह के निकट स्थित वायुमंडलीय परतों में दीर्घ तरंगों के रूप में ताप का संचरण करती है। जो धरती होती है वो सूरज की किरण से क्या है, गर्म हो जाती है और क्या है, वो दीर्घ तरंग लॉन्ग वेव्स के रूप में जो ताप का संचरण करती है। ठीक है, पृथ्वी के संपर्क में आने वाली वायु धीरे धीरे गर्म होती है। जो पृथ्वी के संपर्क में वायु आती है वो धीरे धीरे गर्म होती है। निचली परतों के संपर्क में आने वाली वायुमंडल की ऊपरी परतें भी गर्म हो जाती हैं। तो पहले निचली परत गर्म होती है फिर और दूसरी परतें भी गर्म हो जाती है। इस प्रक्रिया को चालन कंडक्शन बोलते हैं। ठीक है, कंडक्शन चालन तभी होता है जब आसमान असमान ताप वाले दो पिंड एक दूसरे के संपर्क में आते हैं। जब होता है चालन कंडक्शन, जब जिनका टेम्परेचर अलग अलग है, ऐसे दो पिंड एक दूसरे के कांटेक्ट में संपर्क में आता है। गर्म पिंड से ठंडे पिंड की ओर ऊर्जा का प्रवाह होता है। तो देखिए, गर्म जो चीज़ होती है उससे ठंडे चीज़ की तरफ ऊर्जा का प्रवाह होता है। ऊर्जा का स्थानांतरण तब तक होता रहता है जब तक दोनों पिंड का तापमान एक समान नहीं हो जाता। तो ये टेम्परेचर जब तक होता रहता है चेंज, जब तक दोनों का टेम्परेचर एक ना हो जाए, उनमें संपर्क या उनमें संपर्क टूट नहीं जाता। वायुमंडल की निचली परतों को गर्म करने में चालन महत्वपूर्ण है। तो जो कंडक्शन होता है वो निचली परतों उससे गर्म होती है चालन से। कथन एक सही है कि पृथ्वी के संपर्क में आई वायु गर्म होकर धाराओं के रूप में लंबवत उठती है। जो पृथ्वी के संपर्क में जो भी वायु आती है तो वो गर्म होकर क्या है, धारा के रूप में ऊपर उठती है लंबवत, और वायुमंडल में ताप का संचरण करती है। ठीक है, इससे क्या होता है, जो हीट होती है वो वायुमंडल में आती जाती है। वायुमंडल के लंबवत तापन की प्रक्रिया संवहन कहलाती है। तो इस प्रक्रिया को हम कन्वेंशन कन्वेंश कन्वेक्शन बोलते हैं, संवहन बोलते हैं। ठीक है, लंबवत तापन की प्रक्रिया जो है, ऊर्जा के स्थानांतरण का यह प्रकार केवल क्षोभमंडल तक ही सीमित है। ठीक है, तो ये सिर्फ क्षोभमंडल तक होता है, इसलिए कथन एक सही है। दूसरा भी सही है, वायु के क्षैतिज संचलन से होने वाले ताप का स्थानांतरण अभिवहन एडवेक्शन कहलाता है। देखिए, एक लंबवत मतलब ऊपर की तरफ, एक क्षैतिज मतलब ऐसे लेटा हुआ। ठीक है, वायु के क्षैतिज संचलन से क्या होता है, जब मतलब क्षैतिज संचलन होता है, ताप का स्थानांतरण कहलाता है, अभिवहन कहलाता है। ठीक है, अगर हीट चेंज हो रही है। लंबवत संचलन की अपेक्षा वायु का क्षैतिज संचलन सापेक्ष रूप से अधिक महत्वपूर्ण होता है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मध्य अक्षांशों में, जो मध्य अक्षांश है, दैनिक मौसम में होने वाले परिवर्तन केवल अभिवहन के कारण होते हैं। तो मध्य अक्षांशों में दिन के जो मौसम में जो चेंज आते हैं वो केवल अभिवहन के कारण होते हैं, ये याद ध्यान रखिए। उष्णकंडी उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में विशेषतः उत्तरी भाग में गर्मियों के चलने वाली स्थानीय पवन लू इसी अभिवहन का परिणाम है। ठीक है, उष्णकटिबंध ये मध्य अक्षांश, ये सब बेसिक्स हैं जो मैं पढ़ा चुकी हूँ, आप देख सकते हैं। ठीक है, अगर आप जानना चाहें तो। तो देखिए क्या है, जो हमारे यहाँ जो अब लू चलती है गर्मी में, वो अभिवहन के कारण ही होती है, क्षैतिज संचलन के कारण।
तो सेवन का सी सही है, दोनों ही सही थे। अब क्वेश्चन एट देखते हैं। भारतीय प्रायद्वीप खंड की निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। एक ही मुख्य रूप से प्राचीन नाइस या ग्रेनाइट शैलों से बना है। दूसरा, पश्चिम में थार मरुस्थल और पूर्वी में करबी एनलॉक पठार इसके विस्तार हैं। इसमें कौन से सही है? एक दो, एक दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो एट का हमारा सी सही है, दोनों ही सही है। देखिए, भारतीय प्रायद्वीप मुख्यतः प्राचीन नाइस या ग्रेनाइट शैलों से बना है। तो जो भारतीय प्रायद्वीप है, ठीक है, जो हम ऐसे वी शेप में नीचे का पार्ट इंडिया का दिखता है, वो नाइस या ग्रेनाइट शैलों से बना है। कैम्बियन सॉरी, भारतीय प्रायद्वीप मतलब पूरा ही जो इंडिया का पार्ट है वो क्या है, मुख्यतः प्राचीन नाइस या ग्रेनाइट शैलों से बना है। क्रैम्बी कैम्ब्रियन कल्प से यह भूखंड एक कठोर खंड के रूप में खड़ा है। तो जो टाइम था कैम्ब्रियन इरा जो था, ठीक है, उससे क्या है, यह भूखंड जो है एक कठोर खंड के रूप में खड़ा है। अपवाद स्वरूप पश्चिमी तट समुद्र में डूबा होने और कुछ हिस्से विवर्तनिक क्रियाओं से परिवर्तित होने के उपरांत भी इस भूखंड के वास्तविक आधार तल पर प्रभाव नहीं पड़ता है। तो देखिए, जो भारतीय प्रायद्वीप है उसका जो पश्चिमी तट है, वेस्टर्न घाट, वो क्या है, समुद्र में डूबा है और जो कुछ हिस्से हैं वो क्या है, विवर्तनिक क्रियाओं से चेंज हो गए हैं। इसके बाद भी क्या है, जो भूखंड के वास्तविक आधार तल का प्रभाव नहीं पड़ता है। इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट का हिस्सा होने के कारण ये ऊर्ध्वाधर हलचलों और खंड भ्रंश से प्रभावित है। ये क्या है, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट का हिस्सा है, इसके कारण ये क्या है, मतलब अभी भी इसमें हलचल होती रहती है। नर्मदा, ताप्ती और महानदी की रिफ्ट घाटियाँ और सतपुड़ा ब्लॉक पर्वत इसके कुछ उदाहरण हैं। तो कुछ ब्लॉक पर्वत होते हैं जैसे नर्मदा, ताप्ती हैं और महानदी की जो रिफ्ट घाटियाँ और सतपुड़ा ब्लॉक पर्वत जो है, ठीक है, वो क्या है, इसके कुछ उदाहरण हैं। प्रायद्वीप में मुख्यतः अवशिष्ट पहाड़ियाँ भी इसमें शामिल है, मतलब बची हुई पहाड़ियाँ जैसे अरावली की पहाड़ियाँ, नल्लामाला की पहाड़ियाँ, जावादी की पहाड़ियाँ, वेलिकोंडा की पहाड़ियाँ, पालकोंडा, शिरडी और महा महेंद्रगिरी की पहाड़ी। ये सब मैंने अब जो वर्ल्ड मैप शॉर्ट्स में पढ़ाई थी उसमें सब कुछ कहाँ होता है बताया था। यहाँ की नदी घाटियाँ उथली और कम प्रवणता वाली होती हैं। तो ये जो नदियाँ हैं वो उथली और कम प्रवणता वाली होती हैं। दूसरा भी सही है कि प्रायद्वीपीय खंड की उत्तरी सीमा कटी फटी है, जो कच्छ से आरंभ होकर अरावली पहाड़ियों के पश्चिम से गुजरात हुई दिल्ली तक और फिर यमुना और गंगा नदी के समानांतर राजमहल की पहाड़ियों गंगा डेल्टा तक जाती है। जो उत्तरी सीमा है वो क्या है, कटी फटी है, जो प्रायद्वीपीय खंड है, जो कहाँ से स्टार्ट होती है, कच्छ से आरंभ होकर जो अरावली पहाड़ियों के पश्चिम से गुजर, गुजरती हुई, मैं <laughs> क्या बोला था सॉरी, पहले गुजरती हुई दिल्ली तक, ठीक है, और फिर यमुना और गंगा नदी के समानांतर राजमहल की पहाड़ियों गंगा डेल्टा तक जाती है। इसके अतिरिक्त उत्तर पूर्व में करबी एनलॉग और मेघालय का पठार और पश्चिम में राजस्थान भी इस खंड के विस्तार है। पश्चिम बंगाल में मालदा भ्रंश पूर्वोत्तर भाग में स्थित मेघालय और करबी एनलॉग पठार जो छोटा नागपुर पठार से अलग करता है। राजस्थान में यह प्रायद्वीप खंड मरुस्थल व मरुस्थल सदृश स्थलाकृतियों से ढका हुआ है।
तो सॉरी फॉर स्मॉल मिस्टेक तो एट्थ का जो हमारा था वो सी सही है, एक और दो दोनों ही सही है कि भारतीय प्रायद्वीप खंड जो है मुख्य रूप से वो प्राचीन आइस और ग्रेनाइट शैलों से बना है और पश्चिम में थार मरुस्थल, पूर्व में कार्बी एंगलोंग पठार इसके विस्तार है। क्वेश्चन नाइन देखते हैं, महासागरीय धाराओं का संचलन किसके द्वारा प्रभावित होता है? एक पवनों की गति, दूसरा समुद्र की लवणता, तीसरा कोरियोलिस बल। नीचे दिए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए, एक तीन, दो तीन, एक दो या एक दो तीन, कौन से सही है? तो नाइन का हमारा डी सही है, ये मैंने अभी अभी पढ़ाया। देखिए महासागरीय धाराएं महासागरों में नदी प्रवाह के समान है, मतलब जैसे नदी बहती है इस तरीके की महासागरीय धाराएं महासागर में बहती हैं। ये निश्चित मार्ग और दिशा में जल के नियमित प्रवाह को दर्शाती हैं। महासागरीय धाराएं दो प्रकार के बलों द्वारा प्रभावित होती हैं। तो ये किससे प्रभावित होती है? प्राथमिक बल जो जल की गति को प्रारंभ करता है उससे, द्वितीयक बल जो धाराओं के प्रवाह का प्रवाह को नियंत्रित करता है। प्राथमिक बल जो धाराओं को प्रभावित करते हैं वे हैं सौर ऊर्जा से जल का गर्म होना, वायु, गुरुत्वाकर्षण, कोरियोलिस बल, ठीक है, जो धाराओं को प्रभावित करते हैं जिससे जल की गति प्रारंभ होती है, ठीक है। सौर ऊर्जा से गर्म होकर जल फैलता है, यही कारण है कि विषुवत वृत्त के पास महासागरीय जल का स्तर मध्य अक्षांशों की अपेक्षा आठ सेंटीमीटर अधिक ऊंचा होता है। देखिए जब गर्मी होती है तो आ, क्या है, जल फैलता है, तो जो विषुवत जो इक्वेटर वाला पार्ट है, महासागरीय जल का स्तर जो है मध्य अक्षांश की अपेक्षा आठ सेंटीमीटर ऊंचा होता है। इसके कारण बहुत कम प्रवणता ग्रेडियंट उत्पन्न होती है, ठीक है, और जल का बहाव ढाल से नीचे की तरफ होता है। महासागर की सतह पर बहने वाली वायु जल को गतिमान करती है। इस क्रम में वायु और जल की सतह के बीच उत्पन्न होने वाला घर्षण बल जल की गति को प्रभावित करता है। तो वायु भी जो है महासागर धारा को प्रभावित करती है। गुरुत्वाकर्षण के कारण जल नीचे बैठता है और ये एकत्रित जल दाब प्रवणता से भिन्नता लगता है। तो जल जो गुरुत्वाकर्षण बल है उसके कारण नीचे बैठता है। कोरियस कोरियोलिस बल के कारण उत्तरी गोलार्ध में जल अपनी गति की दिशा के दाहिनी तरफ और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर प्रभावित होता है। जब अर्थ घूमती है तो कोरियोलिस बल पैदा होता है, तो जो जल होता है वो उत्तरी गोलार्ध में अपनी दिशा के सॉरी राइट साइड दाहिनी तरफ और जो दक्षिणी गोलार्ध है सदर्न हेमिस्फीयर है उसमें बाईं ओर मुड़ जाता है तथा उसके चारों ओर बहाव को वलय गाइड्स कहते हैं। इसके कारण सभी महासागरीय बेसिनों में बृहद वृत्ताकार धाराएं उत्पन्न होती हैं। जल के घनत्व में अंतर महासागरीय जलधाराओं की ऊर्ध्वाधर गति को प्रभावित करता है। अगर घनत्व में परिवर्तन है तो वो उनकी ऊर्ध्वाधर गति को प्रभावित करता है। उच्च लवणता वाला जल निम्न लवणता वाले जल की तुलना में सघन होता है। जिसमें उच्च लवणता होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा सैलिनिटी होती है, वो क्या है, ज़्यादा सघन होता है। और इसी प्रकार ठंडा जल गर्म जल की अपेक्षा अधिक सघन होता है। जो ठंडा जल होता है वो अधिक सघन होता है। सघन जल नीचे बैठता है जबकि हल्के जल की प्रवृत्ति ऊपर उठने की होती है। तो जो सघन जल होता है वो नीचे बैठता है। ठंडे जल ठंड वाली महासागरीय धारा तब उत्पन्न होती है जब ध्रुवों के पास वाला जल नीचे बैठता है और धीरे धीरे विस्तृत विषुवत वृत्त की ओर गति करता है। तो देखिए जो ध्रुवों के पास जो ठंडा जल होगा वो नीचे बैठेगा और फिर वो धीरे धीरे इक्वेटर की तरफ जाएगा। गर्म जलधारा विषुवत वृत्त की के सतह के साथ होते हुए ध्रुवों की ओर जाती हैं। तो जो गर्म धारा होती है वो सतह से जो इक्वेटर होता है उधर से क्या है ध्रुवों की ओर जाती है और ठंडे जल का स्थान लेती हैं। महासागरीय बेसिनों और आसपास के भूभागों की स्थलाकृति और आकार भी महासागरीय धाराओं को प्रभावित करते हैं। तो कैसा भूभाग है ये सब भी इस इफेक्ट डालता है। तो नाइन का हमारा डी सही था। एक दो तीन तीनों ही चीज़ें जो है महासागरीय धाराओं के संचलन को प्रभावित करती है, पवनों की गति, समुद्र की लवा लवणता और कोरियोलिस बल। अब देखते हैं क्वेश्चन टेन, मृदा में जैविक पदार्थों के अपघटन के संदर्भ में लिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? ए, ऑक्सीजन अपघटन की प्रक्रिया को तीव्र करता है। बी, यदि अपरदन नाइट्रोजन से भरपूर है तो अपघटन तीव्र होता है। सी, मृदा का पीएच अपघटन की प्रक्रिया को प्रभावित करता है। डी, शीत तापमान अपघटन की प्रक्रिया को तीव्र करता है। कौन सा सही है? तो टेन का हमारा डी सही है। देखिए कई कारक जैविक पदार्थों के अपघटन को प्रभावित करते हैं। तो जैविक पदार्थ जो होते हैं उनके अपघटन को कौन से कारक प्रभावित करते हैं? देखिए आर्द्रता, मृदा में आर्द्रता का मध्यम स्तर होने पर अधिकतम अपघटन होता है। अगर आर्द्रता का स्तर मध्यम है तो अपघटन ज़्यादा होगा। उच्च आर्द्रता वाली मृदा में मृदा गैस का आदान प्रदान और परिवर्तन सीमित होता है, जिससे निम्न ऑक्सीजन सांद्रता और संभवतः अवायवीय एनारोबिक परिस्थितियों का सृजन होता है। जो उच्च आर्द्रता वाली मृदा होती है तो उसमें मृदा में जो मृदा गैस का आदान प्रदान सीमित होता है, जिससे क्या होता है निम्न ऑक्सीजन सांद्रता होती है, ऑक्सीजन कम होती है और संभवतः अवायवीय परिस्थितियों का सृजन होता है। साथ ही मृदा में आर्द्रता की निम्न मात्रा के कारण जल का अभाव होता है। अगर आर्द्रता नहीं है तो जल नहीं होगा, जिसके परिणामस्वरूप सूक्ष्मजीवों की चयापचय क्षमता सीमित हो जाती है। इसलिए उच्च आर्द्रता और निम्न आर्द्रता दोनों तरह की परिस्थितियाँ अपघटन प्रक्रियाएं बाधा उत्पन्न करती हैं। ठीक है, ना ज़्यादा आर्द्रता ना कम आर्द्रता, मीडियम होनी चाहिए। ऑक्सीजन यह अपघटन की प्रक्रिया को तीव्र करता है, क्योंकि अधिकांश जीव श्वसन और प्रजनन के लिए ऑक्सीजन पर निर्भर होते हैं। यह हाइपॉक्सिक परिस्थितियों में जनन नहीं कर सकते। हाइपॉक्सिक परिस्थितियों का आशय ऑक्सीजन के पर्याप्त स्तर की कमी से है। ठीक है, तो ऑक्सीजन भी पर्याप्त होनी चाहिए। संगठन, यदि अपरदन डेट्रिटस नाइट्रोजन और जल विलय तत्वों जैसे शर्करा से भरपूर होता है, ठीक है, तो अपघटन की प्रक्रिया तीव्र होती है, और यदि यह लिग्निन और काइटिन से भरपूर होता है तो अपघटन की प्रक्रिया धीमी होती है। जो आ, अगर देखिए जो अपरद है, मतलब जो भी पार्ट है मिट्टी का, अगर उसमें नाइट्रोजन और जल विलय तत्व जैसे शर्करा है तो अपघटन की प्रक्रिया तीव्र होगी, और लिग्निन और काइटिन है तो अपघटन की प्रक्रिया धीमी होगी। तापमान, शीत तापमान अपघटन की प्रक्रिया को बाधित करता है। ठंड होगी तो देखिए जो अपघटन होता है वो जल्दी नहीं हो पाता है, डिकम्पोज। तथा मृदा में जैविक पदार्थों का भंडार जमा हो जाता है। उष्ण तापमान सूक्ष्मजीवों को सक्रिय बनाता है और अपघटन की प्रक्रिया को तीव्र करता है। ठीक है, तो आ, क्या होता है जब गर्मी होती है तो वो क्या होता है उसमें सूक्ष्मजीव सक्रिय हो जाते हैं और अपघटन की प्रक्रिया तेज़ हो जाती है। मृदा का पीएच लाभकारी सूक्ष्मजीवों की गतिविधि को प्रभावित कर पौधों की वृद्धि को भी प्रभावित कर सकता है। मृदा के जैविक पदार्थों को अपघटित करके करने वाले जीवाणु जैसे राइजोबियम की गतिविधियां प्रबल अम्लीय मृदा में बाधित हो जाती हैं। तो मृदा जो है ज़्यादा अम्लीय नहीं होनी चाहिए। तो तीनों ही कथन सही थे, इन्होंने पूछा था कौन सा नहीं है, तो डी सही नहीं था। देखिए गर्मी होगी तो अपघटन तेज़ी से होगा, ठीक है, ठंड में नहीं। बाकी तीनों सही थे कि ऑक्सीजन अपघटन की प्रक्रिया को तीव्र करता है, बी भी सही था, अपना नाइट्रोजन से भरपूर है तो अपघटन तीव्र होगा। सी भी सही कि मृदा का पीएच अपघटन की प्रक्रिया को प्रभावित करता है। तो आपका जो भी स्कोर रहा आप बता सकते हैं क्या रहा। बाकी के हम वीडियो नेक्स्ट, बाकी के हम क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.